नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने इस 10 महीने बच्चे का portfolio बनाएंगे, तो चलिए फिर बनाते हैं।
क्योंकि सवाल हमारे बच्चे के भविष्य का है, तो मैं यहाँ पे पूरी तरह से अनसर्टेनिटी को अवॉइड करूंगा, यानी कि ये भविष्य में अच्छा कर सकता है। फैंसी स्टॉक्स उनको मैं पूरी तरह से आज अवॉइड करूंगा। तो मैं आज अपने इस portfolio में केवल उन्हीं स्टॉक्स को ही जगह दूंगा जिन्होंने पास्ट में कुछ अच्छा करके दिखाया है। और दोस्तों जितनी भी मैंने अभी तक बुक पढ़ी है उन सब में देखिए एक चीज़ कॉमन देखने को मिलती है कि केवल आपको उन्हीं कंपनियों में निवेश करना चाहिए जिनके पास कोई ना कोई मोट हो, कोई कॉम्पिटिटिव एज हो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहूँगा कि आपके पास कोई ना कोई गोल होना चाहिए, कोई ना कोई आपके पास पर्पज़ होना चाहिए। जैसा कि मेरे केस में मेरा गोल है कि मुझे अपने बच्चे के भविष्य के लिए पैसे इकट्ठे करने हैं। और जब आप अपने गोल को एक बार सेट कर लो तो अब आपको डिसाइड करना है कि कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे, कौन से ऐसे शेयर्स होंगे जो कि आपको अपने गोल को अचीव करने में मदद करेंगे। तो दोस्तों मेरे केस में मैं ये बिल्कुल सिंपल रखने वाला हूँ, क्योंकि मैं केवल उन्हीं कंपनियों में निवेश करने वाला हूँ जिनको पर्सनली मैं अच्छे ढंग से समझ सकता हूँ, जिनकी मुझे नॉलेज होगी। ऐसा नहीं है कि मैं किसी ऐसे सेक्टर में निवेश कर लूँ जिसकी मुझे कोई समझ ही ना हो, क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक सेक्टर की अच्छे से नॉलेज हो। तो दोस्तों कंपनियों के नाम बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पे कुछ रूल सेट किए हैं। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर कोई भी किसी तरह की फैंसी कंपनी नहीं होगी, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया है। दूसरा, हम केवल उन्हीं कंपनियों को प्रेफरेंस करेंगे जिनके पास कोई ना कोई मोट होगा, कोई कॉम्पिटिटिव एज होगा अपने किसी दूसरी कंपनियों के मुकाबले में, या फिर वो अपने सेक्टर की लीडर होंगी। लेकिन हमारे portfolio में एक से दो कंपनी आपको ऐसी भी देखने को मिलेगी जो कि अपने सेक्टर में लीडर तो नहीं होंगी, लेकिन हमारे पास उनके अलावा और कोई ऑप्शंस भी नहीं होगा। इसके अलावा मैं उन कंपनियों को चूज करूंगा जिनके ऊपर टेक्नोलॉजी चेंज होने का कोई भी असर नहीं पड़ेगा, चाहे कल को फाइव जी आए या ना आए, या फिर ईवी व्हीकल्स आए या ना आए, इस तरह के स्टॉक्स को हम प्रेफर ही नहीं करेंगे। कुल मिलाकर ये सभी एवरग्रीन स्टॉक्स होंगे। तो दोस्तों हमारी लिस्ट में पहला स्टॉक्स है एशियन पेंट। एशियन पेंट के पास देखिए 50 से 55% का मार्केट शेयर है। पेंट सेक्टर के अंदर एशियन पेंट के पास 40 साल से ज़्यादा की मार्केट लीडरशिप है। एशियन पेंट की लीडरशिप को ब्रेक करने के लिए दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी जो कि यूएस की है, शर्विन विलियम्स, वो भी एक बार भारत में आई थी और लगभग 4 से 5 साल तक अपना यहाँ पर करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान करके वो भी देखिए वापस चली गई है। तो दोस्तों इस जन्म में तो मुझे मुश्किल लगता है कि कोई कंपनी एशियन पेंट की लीडरशिप को चुनौती दे सकती है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एशियन पेंट का स्टॉक्स पहले भी महंगा था, अभी भी महंगा है और आगे भी महंगा ही रहेगा। तो दोस्तों मैं एशियन पेंट को अपने portfolio में शामिल करने वाला हूं। इसके बाद हमारे लिस्ट में दूसरा स्टॉक्स होगा पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। आप मुझे एक बात बताइए, जब भी आपको ग्लू चाहिए तो आप दुकानदार को क्या बोलते हो?
हम उसे कभी नहीं बोलते कि आप हमें ग्लू दे दो, हम उसे हमेशा बोलते हैं कि आप हमें फेविकोल दे दो, आप हमें फेविस्टिक्स दे दो। तो दोस्तों एडिसिव के अंदर पिडिलाइट की मोनोपोली है, ये तो देखिए आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ। तो मुझे लगता है कि पिडिलाइट 20 से 25% का रिटर्न अगर हमें हर साल देता रहे तो भी मेरे लिए कोई बुरी बात नहीं होगी। तो इसलिए मैं पिडिलाइट को भी अपने portfolio में शामिल करूंगा। इसके बाद तीसरी कंपनी होगी हमारी रिलैक्सो इंडस्ट्रीज। दोस्तों देखिए चप्पल पहले भी हम पहनते थे, आज भी पहनने वाले हैं और आगे भी हम पहनने वाले हैं। इस पे टेक्नोलॉजी का देखिए कोई असर नहीं पड़ेगा। दोस्तों जहाँ पे रिलैक्सो की चप्पल आपको 100 से 150 रुपये में मिल जाती है, वहीं पर जो इनके कंपटीटर हैं जैसे कि पूमा, नाइके और फिर बाटा, उनकी चप्पल आपको 400 से 500 रुपये में मिलती है। और दूसरी बात, रिलैक्सो के जितने भी कंपटीटर हैं अगर आप उन सभी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को ऐड कर दोगे तब भी रिलैक्सो के पास उनसे 5 गुना ज़्यादा बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है। और दोस्तों इनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कम होने के कारण इनके जो प्रोडक्ट के दाम है वो काफ़ी कम रहते हैं, जिनके कारण दूसरी कंपनियां इनको यहाँ पर आकर बीट नहीं कर सकती। मेरी लिस्ट में फोर्थ नाम होगा बालकृष्ण इंडस्ट्री। दोस्तों बालकृष्ण इंडस्ट्री जो टायर बनाती है ये आपको एमआरएफ के जेके टायर या फिर कोई सीएट वाले टायर नहीं है, क्योंकि ये स्पेशली ऑफ रोड व्हीकल्स के लिए टायर बनाते हैं, जैसे कि कैटरपिलर, जेसीबी या फिर माइनिंग में यूज होने वाले बड़े-बड़े व्हीकल्स के टायर, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में यूज होने वाले व्हीकल्स के टायर्स बनाते हैं। तो यहाँ पर इनका एक तरह का लीडरशिप है जिसे कि अभी तक कोई ब्रीच नहीं कर पाया है। ये कंपनी मुझे काफी पसंद है टायर सेक्टर के अंदर, तो इस कंपनी को मैं अपने portfolio में ऐड करने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों अगली कंपनी जिसे हमारे portfolio में जगह मिलेगी उसका नाम होगा सीडीएसएल। सीडीएसएल दोस्तों एक डिपॉजिटरी कंपनी है, यानी कि जिन शेयर्स को हम बाय करते हैं तो वो हमारे इनके ही पास रखे जाते हैं। यानी कि जिस तरह से बैंक में हम हमारे पैसे डिपॉजिट करते हैं तो यहाँ पर हमारे शेयर्स जो है डिपॉजिट होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें एक छोटी सी फीस देनी होती है। और दोस्तों मैं बता दूं कि भारत के अंदर केवल दो ही डिपॉजिटरी हैं, एक है एनएसडीएल और दूसरी सीडीएसएल। दोस्तों सीडीएसएल के पास लगभग 60% का मार्केट शेयर है और ये अभी भी देखिए बढ़ता हुआ आ रहा है। और दोस्तों 2020 के अंदर सीडीएसएल के अंदर केवल 4 करोड़ डीमैट अकाउंट ओपन हुए थे और जो कि अब की तारीख में वो बढ़कर 6 करोड़ से ज़्यादा हो चुके हैं। तो यहाँ पर सीडीएसएल जो है धीरे धीरे मार्केट शेयर गेन करता जा रहा है, तो डेफिनेटली सीडीएसएल भी हमारे portfolio का हिस्सा होगा। उसके बाद दोस्तों अगली जो कंपनी है वो भी देखिए सेम सेक्टर से है, वो होगी हमारी बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। देखिए एक्सचेंज के मामले में एनएसई नंबर 1 पर है भारत में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एनएसई लिस्टेड नहीं है। तो ऐसे में हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, वो कि बीएसई। देखिए जब भी हम शेयर बाय करते हैं, जब भी हम इंट्राडे ट्रेड करते हैं, तो देखिए चाहे हमें प्रॉफिट हो ना हो, लेकिन एक्सचेंज के कुछ फिक्स्ड प्राइस हैं जो कि हमें पे करने होते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है कि सीडीएसएल और बीएसई का जो बिजनेस मॉडल है वो काफ़ी अच्छा है।
तो इसके बाद हमारी लिस्ट में जो अगला नाम होगा वो होगा हमारा सारेगामा। दोस्तों ये एक एंटरटेनमेंट से जुड़ी हुई कंपनी है। तो दोस्तों इनका बिजनेस मॉडल कुछ ऐसा है कि जब कोई सॉन्ग्स रिकॉर्ड होता है तो ये अपना उस पर लेबल प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि टी सीरीज, सारेगामा, टिप्स, जब भी ये कंपनियां कोई म्यूजिक डिस्ट्रीब्यूशन के राइट्स ले लेती हैं तो ये उनके पास अगले साठ साल तक रहते हैं। और देखिए जब भी आप स्पॉटिफाई पे, यूट्यूब म्यूजिक पे या फिर यूट्यूब पे जब भी आप गाने सुनते हो तो जब वहाँ पर कोई ऐड आती है तो उसका कुछ रिवेन्यू इन कंपनियों के पास भी जाता है। तो ऐसे में देखिए म्यूजिक लेबल्स के अंदर नंबर वन कंपनी है टी सीरीज, पर अगेन अनफॉर्चुनेटली टी सीरीज देखिए लिस्टेड नहीं है। और दोस्तों जो भी कंपनियां लिस्टेड हैं उन सब में सबसे बेहतरीन कंपनी मुझे लगती है सारेगामा। तो ऐसे में इस कंपनी को मैं अपने portfolio का हिस्सा बनाऊंगा। इसके बाद दोस्तों मेरी लिस्ट में अगली कंपनी है, उसका नाम है वरुण बेवरेज लिमिटेड। दोस्तों यहाँ भी इनका बिजनेस मॉडल काफी यूनिक है। वरुण बेवरेज लिमिटेड भारत के अंदर पेप्सी के साथ 30 साल से ज्यादा देखिए जुड़ी हुई है। तो दोस्तों एक बात पे ध्यान देना कि जब भी आप पेप्सी का कोई भी प्रोडक्ट आप बाय करते हो, चाहे वो स्प्राइट्स हो, सेवन अप हो, माउंटेन ड्यू हो, ट्रोपिकाना हो, तो उन सब के पीछे देखिए आपको एक चीज लिखी मिलेगी, manufactured by Varun beverage limited. तो इस बिजनेस मॉडल के अंदर पेप्सी वरुण बेवरेज को पैकेजिंग, बोतल का डिजाइन और साथ में पेप्सी का फॉर्मूला और मार्केटिंग जो है पूरी तरह से पेप्सी संभालती है, पर उनको फैक्ट्री में बनाने का काम और दुकानों में डिस्ट्रीब्यूशन का काम वरुण बेवरेज संभालती है। और इन्हें किसी भी तरह का टेक्नोलॉजी चेंज से इफेक्ट नहीं होने वाला है और इनके पास एक काफी स्ट्रॉन्ग मोट है। तो दोस्तों अब हम पहुंच गए हमारी आखिरी कंपनी पे। जी हाँ दोस्तों, मैंने अपने इस portfolio में केवल नौ कंपनियों को स्थान दिया है। और दोस्तों ये जो नौवीं कंपनी है ये दोस्तों मेरी फेवरेट कंपनी है। इस कंपनी को शायद मैं दो हज़ार सत्रह से मैं परचेज करता हुआ आ रहा हूँ। और दोस्तों इस कंपनी ने जो इतना अच्छा प्रॉफिट बना के दिया है कि मैं आपको बता ही नहीं सकता हूँ। दोस्तों ये कंपनी ऑटो एंसिलरी से जुड़ी हुई कंपनी है, क्योंकि देखिए दोस्तों मैं भी ऑटो सेक्टर में काम करता हूँ और दोस्तों मैंने इसी की मैंने पढ़ाई की है। तो एक समय में मेरी वॉच लिस्ट में कम से कम पचास से साठ ऑटो एंसिलरी देखिए होती थी, लेकिन जैसे जैसे दोस्तों मेरी नॉलेज बढ़ती गई अब वो देखिए घटते घटते सिर्फ दोस्तों एक ही कंपनी पे आकर अब रुक गई है। वो उस कंपनी का नाम है मिंडा इंडस्ट्रीज। दोस्तों मिंडा इंडस्ट्री अपने हर एक सेगमेंट में देखिए नंबर एक पे होगी। और दोस्तों हॉर्न बनाने के मामले में तो ये कंपनी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर नंबर दो पे है। और दोस्तों जैसा कि हम बात करते हैं कि आने वाले समय में इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आएंगे, अगर ऐसा होता है तो इस कंपनी के लिए बेनिफिट है, अगर ऐसा नहीं भी होता है तो भी इस कंपनी के बिजनेस पे कोई भी किसी तरह का इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। इनका एक तरह का कंसिस्टेंट कंपाउंडर वाला सिस्टम है। तो दोस्तों मेरी लिस्ट में केवल ये नौ ही स्टॉक्स थे। इसके अलावा जो और स्टॉक्स हैं, अगर आप चाहते हो कि टाटा पावर, सुजलोन या कोई भी जो भी आप फैंसी स्टॉक्स आप ऐड करना चाहते हो तो उसका portfolio आप अलग से बना सकते हो। और क्योंकि सवाल बच्चे के भविष्य का है तो मैं यहाँ पर कोई एडवेंचरस नहीं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर किसी ऐसी कंपनी को ऐड कर लूँ कि ये भविष्य में ऐसा कुछ करेगा। जी नहीं, मैंने ऐसी किसी भी कंपनी को ऐड नहीं किया है। तो दोस्तों अब एक काम करते हैं कि अब हम ये डिसाइड करते हैं कि ये जो नौ स्टॉक्स हैं जिनको हमने चूज किया है ये हमें भविष्य में कितना रिटर्न दे सकते हैं। देखिए ये कोई एग्जैक्ट तो नहीं होगा, पर देखिए थोड़ा सा मोटा मोटा हमें हिसाब यहाँ पर लग जाएगा। तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पे, जहाँ पर हम एक छोटी सी केस स्टडी करेंगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक एक्सेल सीट तैयार किया है, जिसमें देखिए एशियन पेंट ने पिछले 10 साल के अंदर 23% के सी ए जी आर से रिटर्न दिया है। वहीं पर पिडिलाइट ने दिया है 30% का, रिलैक्सो ने 43% और इस लिस्ट में सबसे ज़्यादा जो रिटर्न दिया है वो दिया है हमें मिंडा इंडस्ट्री ने लगभग 57% का। तो देखिए ये पिछले 10 साल में हुआ है। तो यहाँ पर कुछ कंपनियां ऐसी हैं जो कि अभी नई लिस्ट हुई हैं। तो अब मैं यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले लेता हूँ कि हमने इन 9 कंपनियों का एक portfolio बनाया था आज से 10 साल पहले। तो यहाँ पर ये जो रिटर्न आया है, अब पहले मैं इनको ऐड कर देता हूँ कि हमें टोटल रिटर्न कितना मिला है। इसके बाद हम निकालते हैं कि ऑन एन एवरेज हमें कितना रिटर्न मिला होगा। तो हमें लगभग 34% का रिटर्न मिला होगा अगर हम इन 9 स्टॉक का portfolio बनाते। तो दोस्तों इस 34% के रिटर्न से हमारा पैसा अगर हम यहाँ पे 1 लाख रुपए लगाते 10 साल पहले तो हमारे पे 18 लाख रुपए बनते। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि 2 से 3 कंपनियां हमारी 5 साल से छोटी कंपनियां हैं, तो ये रिटर्न थोड़ा हमारा यहाँ पे कम हो सकता है। अब हम फ्यूचर की बात करते हैं। तो देखिए अगर हमें यहाँ पर 34% मिला है पिछले 10 साल में, हम मान के चलते हैं कि हमें यहाँ पर अगर 25% का रिटर्न भी मिले तो 25% के रिटर्न से देखिए, क्योंकि मेरे पास अभी लगभग 20 साल का समय है, तो 20 साल को अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ कि अगर मैं 1 लाख रुपए लगा के छोड़ देता हूँ तो यहाँ पर कुछ 86 लाख रुपए की मुझे यहाँ पर अमाउंट दिखाई देती है। और अगर मैं यहाँ पर अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ा देता हूँ तो यहाँ पर देखिए 1 करोड़ 73 लाख रुपए की अमाउंट हमारी बन सकती है, जो कि हमारी अभी सिर्फ 25% पे है। अगर मान लीजिए कल को मार्केट खराब होता है इन फ्यूचर में और हमें सिर्फ यहाँ पे 20% का रिटर्न मिलता है तो भी मुझे आने वाले समय में 76 लाख रुपए मिल सकते हैं। हमने माना कि मार्केट और भी खराब हो गई तो भी हमें यहाँ पर कुछ 32 लाख रुपए मिल सकते हैं। दोस्तों हो सकता है कि इन 9 स्टॉक में से कोई कंपनी बाहर भी जा सकती है। मान लीजिए अगर कल को किसी कंपनी में हमें कोई फ्रॉड होता हुआ दिखाई देता है तो फिर हमें उन कंपनी को यहाँ से निकालना होगा और कोई नई और भी कंपनी इसके अंदर ऐड भी हो सकती है। तो दोस्तों ये जो 9 कंपनियां हैं आपको कैसी लगी, क्या आपके पास इनमें से कोई स्टॉक्स हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वीडियो कैसी लगी है वो भी आप मुझे बता सकते हो। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त तीस कुमार अब आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।